हेलो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार 2022 की घोषणा हो चुकी है और इस नोबेल पुरस्कार से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में वर्ष 2022 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। देखिए दोस्तों, वर्ष 2022 में जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार है वो तीन लोगों को संयुक्त रूप से दिए जाने की घोषणा की गई है, जिनमें पहला नाम आता है बेन सेलोम बर्नान के, जो जॉर्जिया देश से संबंध रखते हैं। दूसरा नाम आता है डगलस वेरन डायमंड का, जो अमेरिका देश से संबंध रखते हैं। और तीसरा नाम आता है फिलिप एच डायब विगो का, जो भी अमेरिका देश से संबंध रखते हैं। यानी कुल मिला के हम कह सकते हैं कि वर्ष 2022 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार तीन लोगों को संयुक्त रूप से दिया गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अर्थशास्त्र के अंतर्गत जो 10 मिलियन स्वीडिश क्रोनर की राशि दी जाती है वो राशि इन तीनों में बराबर से बांट दी जाएगी। तो बात करते हैं कि इन्हें ये नोबेल पुरस्कार किस कार्य क्षेत्र के लिए दिया गया है। तो देखिए, वर्ष 2022 में इन तीनों को अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है। नोबेल समिति के अनुसार इन्होंने अर्थशास्त्र के सैद्धांतिक मॉडल विकसित किए जो ये बताते हैं कि बैंक क्यों मौजूद है और समाज में उनकी क्या भूमिका है, समाज में बैंकों के बंद होने की अफवाहों से क्या प्रभाव पड़ सकता है और इसकी संभावना को कैसे कम किया जा सकता है। इन्हीं तथ्यों के आधार पर इनको वर्ष 2022 में इन्हीं इसी कार्य क्षेत्र के आधार पर इनको वर्ष 2022 में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को दिए जाते हैं। अभी अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से संबंधित अन्य जो महत्वपूर्ण बातें हैं आगे चलकर अब, अब हम उनका डिस्कस करते हैं। ये बात थी अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार 2022 की। अब बात करते हैं वर्ष 2021 में अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है। देखिए, अभी हमने बात की वर्ष 2022 के नोबेल पुरस्कार की। अब बात करते हैं वर्ष 2021 में नोबेल पुरस्कार किसे किसे प्रदान किया गया था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। देखिए, वर्ष 2021 में भी तीन लोगों को संयुक्त रूप से अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था, जिनमें पहला नाम था डेविड कार्ड का, जो अमेरिका देश से संबंध रखते हैं। दूसरा नाम है जोशुआ डी एग्रिस्ट का, जो भी अमेरिका देश से संबंध रखते हैं। और तीसरा नाम था गुइडो डब्ल्यू इमेंस का, जो भी अमेरिका देश से संबंध रखते हैं। देखिए, वर्ष 2021 में इन तीनों को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कब दिए जाते हैं। नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को दिए जाते हैं और अक्टूबर में इनकी घोषणा होती है। देखिए दोस्तों कि नोबेल पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा प्रतिवर्ष अक्टूबर में की जाती है और 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर इन्हें वितरित किया जाता है। ये बात याद रखनी है कि अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल की याद में नोबेल पुरस्कार वितरित किए जाते हैं और कब, उनकी पुण्यतिथि पर, उनकी पुण्यतिथि है 10 दिसंबर को, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार किनकी याद में हर साल दिया जाता है। तो मैंने अभी बता दिया है, अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल की याद में प्रतिवर्ष नोबेल पुरस्कारों का वितरण किया जाता है।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि अल्फ्रेड नोबेल किस देश के वैज्ञानिक थे? अल्फ्रेड नोबेल स्वीडन देश के क्या थे? वैज्ञानिक थे। इन्होंने कुल 355 आविष्कार किए थे, जिनमें डायनामाइट का आविष्कार इनका सबसे प्रसिद्ध आविष्कार था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार पहली बार कब दिए गए थे? तो नोबेल पुरस्कार पहली बार 1900 ईस्वी में दिए, 1901 ईस्वी में दिए गए थे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि वर्तमान में नोबेल पुरस्कार कुल कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो वर्तमान में नोबेल पुरस्कार कुल छह क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है, जिनमें कि जिनमें है चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से पहले यह पांच क्षेत्रों में दिया जाता था। इससे पहले अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता था। तो अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार में एक बात भी याद ये रखनी है आपको कि वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से ही अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार को दिया जाता है। इससे पहले अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान नहीं किया जाता था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा कि चिकित्सा के क्षेत्र में, देखिए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में यहाँ पे चिकित्सा के क्षेत्र की जगह पे यहाँ पे यहाँ पे अर्थशास्त्र भी देख सकते हैं कि हम यहाँ पे लिख दें कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन प्रदान करता है। तो देखिए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार प्रदान करता है वो the Royal Swedish Academy of Sciences Stockholm Sweden से प्रदान किया जाता है। तो आपको याद रखना है कि चिकित्सा के क्षेत्र में करोलिंस्का इंस्टीट्यूट प्रदान करती है, स्वीडिश अकेडमी आपको साहित्य के क्षेत्र में प्रदान करती है, नॉर्वेजियन नोबेल समिति शांति के क्षेत्र में, जबकि भौतिकी, रसायन और अर्थशास्त्र इन तीनों के क्षेत्र में the Royal Swedish Academy of Sciences Nobel पुरस्कार का वितरण करती है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा कि वर्तमान में नोबेल पुरस्कार के अंतर्गत कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो वर्तमान में नोबेल पुरस्कार के अंतर्गत 10 मिलियन स्वीडिश क्रोनर प्रदान किए जाते हैं। तो जो वर्तमान में अगर डॉलर में और रुपयों में इनकी राशि देखें तो आप देख सकते हैं कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति को 10 मिलियन स्वीडिश क्रोनर यानी 1.14 मिलियन डॉलर यानी लगभग 8.5 करोड़ रुपए एवं एक गोल्ड मेडल पुरस्कार के रूप में प्रदान किया जाता है। अल्फ्रेड नोबेल ने अपने जीवन काल में अपनी विपुल संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा एक ट्रस्ट के लिए सुरक्षित रख दिया। उनकी इच्छा थी कि इस पैसे के ब्याज से हर साल उन लोगों को सम्मानित किया जाए जिनका काम मानव जाति के लिए सबसे कल्याणकारी पाया जाए। स्वीडिश बैंक में जमा इसी राशि के ब्याज से नोबेल फाउंडेशन द्वारा हर वर्ष शांति, साहित्य, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, अर्थशास्त्र में सर्वोत्कृष्ट योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि अर्थशास्त्र क्षेत्र का पहला नोबेल पुरस्कार वर्ष 1901 में, या 1901 नहीं है, उन्नीस सौ उनहत्तर है, कितना है? उन्नीस सौ उनहत्तर में किसे मिला था? तो देखिए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पहला नोबेल पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला था रागनार फ्रिस्क व जॉन टिनबर्गेन को। यानी रागनार फ्रिस्क नॉर्वे देश से संबंध रखते हैं, जबकि जॉन टिनबर्गेन नीदरलैंड देश से संबंध रखते हैं। इन दोनों व्यक्तियों को अर्थशास्त्र के क्षेत्र का पहला नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था।
बात करते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की कि वर्ष 2009 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो देखिए प्रथम महिला थी इलिनोर ऑस्ट्रोम, जो अमेरिका देश से संबंध रखती हैं। इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार पाने वाली ये पहली महिला हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति थे अमर्त्य सेन। इन्हें वर्ष उन्नीस सौ अठानवे में कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये थे अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपनी राय अपने कमेंट में भी हमें बता सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।